नमस्ते बच्चों। बच्चों, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे Apathit gdyash मतलब Reading Comprehension. Reading Comprehension क्या होता है कि कोई भी जो पैसेज है हमें, जो कि हमने अभी तक नहीं पढ़ा होता, वो हमें दे दिया जाता है और हमें उस पैसेज से ही उसके प्रश्न उत्तर या जो भी पूछे जाते हैं सवाल, उसका उत्तर देना होता है। तो चलिए हम एक पैसेज इसी तरह से पढ़ते हैं। ये जो गद्यांश है, गद्यांश मतलब पैसेज है, तो क्या है पैसेज? साहसी मनुष्य का जीवन। साहसी मनुष्य का जीवन ही सच्चा जीवन होता है। साहसी मनुष्य अपने उद्देश्य के लिए बढ़ते रहते हैं। वास्तव में साहसी लोग ही संसार की शक्ति होते हैं। साहसी लोग अपने मार्ग पर अकेले ही बढ़ते हैं, जैसे जंगल में शेर अकेला रहता है। डरपोक लोग ही भेड़ों की तरह झुंड बनाकर रहते हैं। संकट झेलना ही जीवन का स्तर दिखाता है। जो संकटों से बचता है वह वास्तविक जीवन से कोसों दूर होता है। जीवन में संकटों का सामना करना एक पूंजी है। जो इस पूंजी को जितनी मात्रा में लगाता है वह उसी मात्रा में उसका फल पाता है। जीवन को अनंत मानकर आगे बढ़ने वाला मनुष्य ही जीवन के रहस्य को प्राप्त कर सकता है। जीवन का साधक थोड़े से सुकून और से संतुष्ट नहीं होता है, बल्कि वह हिम्मत से ऊंची ऊंची चोटी का फल तोड़कर खाना चाहता है। सागर के अंदर गोता लगाकर तल से मोती पाना चाहता है। उसी के लिए दुर्लभ कुछ नहीं है। वह जंगल में भी अपना मार्ग बना लेता है। तो देखो बच्चों, ये था पैसेज। अब हमें इसी पैसेज से प्रश्न उत्तर छांटना है। तो इसमें कुछ जो शब्द हैं कठिन, उसका अर्थ मैं बता देती हूँ। साहसी मनुष्य यानी ब्रेव मैन जो होता है, जीवन मीन्स लाइफ, सच्चा जीवन यानी रियल लाइफ जो होता है अपना वास्तविक जीवन, और उद्देश्य मतलब अपना जो एम्बिशन है, टारगेट है, और वास्तव में मतलब रियल में, एक्चुअल में, संसार यानी वर्ल्ड, शक्ति मतलब स्ट्रेंथ होता है, अपने मार्ग पर मतलब अपने वे पर, अपना जो रास्ता है, जंगल फॉरेस्ट होता है, डरपोक लोग मतलब कि कावर्ड पीपल जो होते हैं, तो झुंड बनाकर मतलब भेड़ जो होती है ना, भेड़ शीप जो झुंड बनाकर यानी ग्रुप में चलते हैं लोग। संकट झेलना यानी संकट मतलब जो प्रॉब्लम फेस करते हैं, और उन लोग क्या होता है जो संकटों से बचता है मतलब एस्केप करता है, वह वास्तविक जीवन से कोसों दूर होता है, बहुत फार अवे होता है रियल लाइफ से।
फिर जीवन जो है संकटों का सामना करना एक पूंजी है। पूंजी यानी कि कैपिटल, यानी कि अपनी जो मनी होती है उसे हम पूंजी कहते हैं। फिर <clears throat> इसी पूंजी को जितनी मात्रा में जो मतलब ये जो कैपिटल अपनी मनी है, एक तरह से ट्रेजर है, उसे जितना ज़्यादा स्पेंड करता है वही उसका फल यानी उसका रिजल्ट पाता है। संकट को अनंत मानकर, यानी कि जो कभी ख़त्म ना होने पाता, अनंत यानी इनफाइनाइट, जिसका कोई एंड नहीं है, वो आगे बढ़ता रहता है। वही मनुष्य जो है ना जीवन का जो लाइफ का सीक्रेट है, रहस्य मतलब सीक्रेट को प्राप्त कर सकता है। जीवन का साधक, साधक यानी सीकर, जो खोजता है, ढूंढता है, थोड़े से सुकून से ना संतुष्ट होने यानी सेटिस्फाइड नहीं होता है, बल्कि वह हिम्मत से ऊंची चोटी का फल तोड़कर खाना चाहता है, यानी बहुत आगे बढ़ना चाहता है वो। फिर इसी तरह जो सागर है, सागर मतलब होता है सी, सी के अंदर जो डाइविंग करते हैं, सी डाइविंग, गोता लगाना यानी सी डाइविंग करना, और एकदम अंदर जो है ना बॉटम में जाकर मोती यानी पर्ल पाना चाहता है, जो लाइफ का सीकर है यानी जीवन का साधक होता है, वो ये करना चाहता है। उसके लिए ना दुर्लभ यानी कि रेयर यानी कुछ भी नहीं, मुश्किल नहीं है, दुर्लभ नहीं है, वह जंगल में भी अपना रास्ता बना लेता है। तो ये था अपना पैराग्राफ या पैसेज। अब इस पैसेज में आए हुए जो प्रश्न पूछा है उसके उत्तर देख लेते हैं हम। इसी पैसेज से हमें ढूंढ कर लिखना है। तो जैसे किसका जीवन सच्चा जीवन होता है, तो अभी हमने पढ़ा ना, साहसी मनुष्य का जीवन सच्चा जीवन होता है। फिर इसी तरह दूसरा क्या है, साहसी व्यक्ति में क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए, यानी जो ब्रेव मैन होते हैं उनमें क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। हमने पैसेज में अभी क्या-क्या पढ़ा कि साहसी मनुष्य जो होता है अपने उद्देश्य के लिए आगे बढ़ने वाला होना चाहिए, सच्चा जीवन जीने वाला, अपने उद्देश्य के लिए आगे बढ़ने वाला और संकटों का सामना करने वाले, यानी कि इसका जो उत्तर है ये वाला है, उपरोक्त सभी, यानी कि ये सारी क्वालिटी इसमें होनी चाहिए। तो गा वाला क्या है, कौन सा मनुष्य जीवन के रहस्य को प्राप्त कर सकता है? तो इसका उत्तर है कि अपने मार्ग पर आगे बढ़ने वाला मनुष्य ही जीवन के रहस्य को प्राप्त कर सकता है। देखिए इसके सारे उत्तर जो है ना इसी पैसेज में ही आप पढ़ेंगे ना तो आपको मिल जाएगा। ये जैसे ये वाला है ना, यहाँ पे हमने देखा कि जीवन को अनंत मानकर आगे बढ़ने वाला मनुष्य ही जीवन के रहस्य को प्राप्त कर सकता है। इसी तरह से आपको आंसर इसी पैसेज से सर्च करना है। फिर इसके बाद क्या है, नेक्स्ट है ये जो गा घा वाला है, इसमें क्या है, संकटों से बचने वाला मनुष्य किससे कोसों दूर होता है। तो हमने अभी पैसेज में क्या पढ़ा था कि संकटों से बचने वाला मनुष्य जो होता है वास्तविक जीवन से कोसों दूर होता है, मतलब रियल लाइफ से बहुत दूर होता है।
फिर अब हम इसी तरह दूसरा पैराग्राफ एक पढ़ते हैं और सेम वैसे ही पैसेज है जैसे अभी हमने ऊपर पढ़ा और फिर उसके प्रश्न के उत्तर हम इसी पैराग्राफ से छांट कर लिखेंगे। तो जैसे गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद्र गांधी था। ये पैसेज जो है ना, मोहनदास करमचंद्र गांधी जी, हर कोई आप इन्हें जानते ही हैं, उनके ऊपर है। उनका जन्म, उनका बर्थ कब हुआ था? दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर यानी 1869 को हुआ था। को कहाँ पे हुआ था? गुजरात के काठियावाड़ में पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। मध्य इंडिया के जो गुजरात स्टेट है, उसमें काठियावाड़ में पोरबंदर नाम का एक जगह है, स्थान है, वहाँ पे हुआ था। और उनकी माता का नाम क्या था? मदर का नेम पुतलीबाई था और पिता मीन्स फादर का नाम करमचंद्र गांधी था। और उनका विवाह यानी उनकी शादी, मैरिज किससे हुई थी? उनकी पत्नी का नाम था कस्तूरबा गांधी। गांधी जी सदैव सत्य की पूजा करते थे और सत्य के मार्ग पर ही चलते थे। गांधी जी ने परमाणु युग में भी हिंसा को त्यागते हुए अहिंसा का मार्ग अपनाया, यानी कि एटॉमिक एरा चल रहा था ये जो है ना, उसमें भी उन्होंने वायलेंस को उन्होंने लीव किया, छोड़ करके अहिंसा नॉन वायलेंस को उसके रास्ते पर चलना उन्होंने स्वीकार किया। फिर क्या है, गांधी जी ने 1920 में 1920 में असहयोग आंदोलन तथा 1930 में सत्याग्रह आंदोलन चलाया। यानी 1920 में ना कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आंदोलन मतलब मूवमेंट चलाया और 1930 में सत्याग्रह आंदोलन चलाया। उन्होंने विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया, यानी बॉयकॉट कर दिया। और अंत में 1942 में 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन, कौन सा, क्विट इंडिया मूवमेंट चलाया। और इस आंदोलन के कारण गांधी जी को कई बार जेल भी जाना पड़ा, परंतु वे अपने लक्ष्य से जरा भी पीछे नहीं हटे। उनके इन प्रयत्नों के कारण, उनके ये जो प्रयास या कोशिशें थी जो इतना उन्होंने किया, उसके कारण 15 अगस्त 1947 को भारत को आज़ादी मिली, फ्रीडम मिली। कब मिली? 15 अगस्त 1947 को। फिर गांधी जी ने अपना पूरा जीवन देश को अर्पित कर दिया, यानी देश के लिए उन्होंने समर्पित कर दिया अपनी पूरी लाइफ। गांधी जी के त्याग को भुलाया नहीं जा सकता, परंतु कुछ लोग उनसे सहमत नहीं थे। तो ये गांधी जी के ऊपर एक पैराग्राफ था। अब चलिए इसमें जो प्रश्न पूछा है उसके उत्तर देखते हैं क्या है। तो पहला क्या है, गांधी जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो कहाँ पे हमने पढ़ा था? गुजरात के पोरबंदर में, काठियावाड़ के पोरबंदर में हुआ था, यानी कि गुजरात में हुआ था।
फिर नेक्स्ट क्या है क्वेश्चंस कि गांधी जी ने किन वस्तुओं का बहिष्कार किया? कौन सी वस्तुएँ यानी थिंग्स को बॉयकॉट किया उन्होंने? विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार कर दिया, यानी जो बाहर से अपने देश के अलावा जो बाहर से वस्तुएँ फॉरेन से आती थी उनको बॉयकॉट कर दिया। फिर नेक्स्ट क्या है प्रश्न, भारत को आज़ादी कब मिली? तो हमने अभी पढ़ा ना 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को आज़ादी मिली। फिर नेक्स्ट क्या है, नीचे दिए गए गद्यांश के लिए कौन सा उचित शीर्षक है? शीर्षक मतलब जो हमने अभी पैसेज पढ़ा उसमें कॉम्प्रिहेंशन में सब मतलब एक अप्रोप्रिएट टाइटल बताना है। तो ये आप अपनी समझ के अकॉर्डिंग भी लिख सकते हैं, जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है। यहाँ पे हम लिख सकते हैं हमारा जीवन और लक्ष्य। जिस तरह गांधी जी अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित थे अपनी लाइफ में, उसी तरह हमारा जीवन भी अपने लक्ष्य के लिए समर्पित होना चाहिए। तो इसका अप्रोप्रिएट टाइटल मुझे एक लग रहा है हमारा जीवन और लक्ष्य। आप जीवन लक्ष्य भी लिख सकते हैं, आप इसको पढ़ के आपको जो सही लगे आप वो लिख सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग तो मुझे ये लग रहा है।